तो हेलो बच्चों, welcome back to the channel. बच्चा ये सेशन के खत्म होते होते आपको इतनी ज्यादा क्लैरिटी आने वाली है चीजों की, आपको आइडिया भी नहीं। तो ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा, एक एक स्लाइड यहाँ पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, वेल रिसर्च्ड, और उसके बेसिस पे आपको जो प्रॉपर कंक्लूजन है, यहाँ पे आपको कंक्लूजन बेस्ड एनालिसिस होने वाला है, ना कि आपके सामने सिर्फ डेटा और नंबर्स फेंके जाने वाले हैं। आपका सपना अगर 80 से 100 मार्क्स फिजिक्स में लाना है तब आपको ये सेशन अच्छे से समझना चाहिए, देखना चाहिए। ठीक बात है सर। 100 में 100 अगर आप अभी भी शुरू कर रहे हैं तब भी आपके लिए ये उतना ही रेलेवेंट और इंपॉर्टेंट है। आप 12वीं में हैं, ड्रॉपर्स है, ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा। यहाँ पे हम लोग इन 5 पॉइंट पे चर्चा करने वाले हैं। Chapter wise actual weightage from 2020 से लेकर 2024 फिजिक्स में रिकमेंडेशन इसके बेसिस पे, यानी कि कौन से इंपॉर्टेंट वन है, लो इनपुट वन है, कंसिस्टेंट चैप्टर्स है। सिर्फ डेटा के बेसिस पे रिकमेंडेशन नहीं दिया जाता है, अगर कोई देता है तो वो मूर्खता है। फिजिक्स में अगर हम लोग यहाँ पे बातचीत करें तो सिर्फ डेटा के बेसिस पे नहीं, एक्सपीरियंस, अनुभव के बेसिस पे भी आपको रिकमेंडेशन मिलना चाहिए कि कौन से को आपको पहले करना चाहिए फिर बाद में करना चाहिए। बढ़िया है सर। एनटीए का ट्रेंड कैसा रहा है पिछले 5 सालों में experiment based questions and instrument based questions को लेके, किस सब टॉपिक से आपसे सवाल पूछे जा रहे हैं Experiments Instruments में, वो भी आपको यहां पे बताया जाएगा। NCERT line by line questions किन किन चैप्टर से ज्यादा पूछे जाते हैं वो आपको यहां पे बताया जाएगा। Recommendation based on point number 4, इस चौथे पॉइंट के बेसिस पे कौन कौन सा ऐसा चैप्टर है एनसीईआरटी का जो आपको मस्ट रीड करना है, और जो लाइन आपको लगता है कि भैया ये तो इंपॉर्टेंट है उसको आप अंडरलाइन कीजिएगा। बढ़िया है, बड़ा मेहनत जाता है, इसीलिए लाइक तो करना बनता है, एंड अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपके लिए फिजिक्स के लिए यह रामबाण होने वाला है। आगे बढ़ने से पहले हम सभी ने आपको प्लानर भी दिया था, आप में से कई बच्चे उसको शिद्दत से फॉलो कर रहे हैं, कई बच्चे अभी तक भटक भी चुके होंगे। हमने आपको priority A B and C दिया था। क्या है सर? तो प्लानर हमने आपको कुछ इस प्रकार का दिया था, बच्चे बीच बीच में इसको जैसे जैसे उनका कंप्लीट होते जाता है वो हम तक इसको पहुंचाते रहते हैं। अगर आपका भी कुछ अपडेट हो चुका है तो आप उसको हम तक पहुंचा सकते हैं। हमने आपको Priority A B C यानी 2020 से लेके 24 तक का कंप्लीट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का हमने आपको पीडीएफ दिया था, बच्चे इस मात्रा में उसको प्रिंट करा के सॉल्व करना शुरू कर चुके हैं। आप जैसा देख रहे हैं, बच्चे को अगर डाउट आता है तो वो हमारे ही चैनल से उसका वीडियो डिस्कशन से कॉन्सेप्ट को एक्चुअली में समझता है, राइट, और वो पीडीएफ को प्रिंट मार के इस प्रकार से उसी के ऊपर सॉल्व कर करके प्रैक्टिस कर रहा है। आप एक डिफरेंट बुक भी बना के सॉल्विंग कर सकते हैं। एग्रेसिव सॉल्विंग करना पड़ेगा जनाब, तभी आपका जाके सिलेक्शन होने वाला है, ठीक है। नहीं तो सिर्फ ऐसे सोचने से, विचारने से नहीं होगा। आप जरूर करके नीचे वीडियो को इसी वक्त पॉज कीजिए और कमेंट करें कि आपका अभी तक का स्टेटस क्या है, आपका अपडेट क्या है, आपने कितना कर लिया है और कितना आपका बचा हुआ है। बढ़िया है सर। चलिए आते हैं हम लोग यहाँ पे इन पांचों पॉइंट पे हमको चर्चा करना है, right. No doubt importance of PYQs is very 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 top notch. आपका कोई भी ऐसा मटेरियल नहीं बना है हिंदुस्तान में, कोई भी मॉड्यूल्स का, इवन हमारे भी बैचेस होते हैं उसके अंदर भी, जहां पे JEE मेंस में specifically, not in advance, mains में जिस प्रकार के सवाल आपसे पूछे जा रहे हैं, चाहे वो आपको न्यूमेरिकल बेस्ड हो, चाहे वो आपको थियोरेटिकल बेस्ड हो, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड हो, NCERT line by line based हो, वो आपको किसी भी शीट्स में कवर नहीं होते हैं अक्रॉस इंडिया। वो आपको सिर्फ पीवाईक्यूज के थ्रू ही आइडिया मिल सकता है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना एक्सट्रीमली मैंडेटरी है आपके लिए। अगर कोई कह रहा है कि नहीं बिना करे भी काम चल जाता है, सो वो आपकी मर्जी है, लेकिन करना तो है ही। बढ़िया है सर। पिछले पांच सालों में आपसे अभी तक 3160 सवाल क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, राइट, जिसमें से जिसमें से टोटल अभी तक आपको 108 पेपर हो चुका है 2020 से लेकर 2024 तक में। इतना ह्यूज आपके पास डेटा है। फिजिक्स की बात है ये, 3160 क्वेश्चन फिजिक्स में है और ये टोटल नंबर ऑफ आपके पास पेपर है। बढ़िया है सर। यहां पे आपके सामने चैप्टर वाइज वेटेज है 2020 से लेकर 2024 तक का, और आखिरी जो कॉलम है आपका वो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस है। हमने उसको इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ऑर्डर में इस समय लगाया हुआ है। सबसे ज्यादा सवाल ऑफ कोर्स Modern Physics से आपको यहां पे पूछे जाते हैं दो सौ बिरानवे, टू नाइंटी टू क्वेश्चंस। अब क्या है कि सर इस वाले डेटा से बहुत ज्यादा अपने को समझ में नहीं आता। यहां पे जो इंपॉर्टेंट डेटा निकल के आता है that is on an average, on an average number of questions asked per paper in a paper. तो लगभग आपको Modern Physics से 2.7 यानी कि सर तीन क्वेश्चन तो आप मान के चलो कि Modern Physics से आ जाते हैं। और अगर हम सबसे लो वेटेज देखें थर्मल प्रॉपर्टीज 0.5, यानी कि भैया दो पेपर में से एक पेपर में आने की गुंजाइश है। और 2024 में तो हद ही कर दिया था, पूरा 20 पेपर मिला के सिर्फ दो ही क्वेश्चन आपसे पूछा गया था थर्मल प्रॉपर्टीज में। ये आपको एक आइडिया देता है कि भैया आपको किस चैप्टर पे स्ट्रेस देना चाहिए, किस पे। अगर आपका सिलेबस बहुत बचा हुआ है तो उस केसेस में ये आपको एक एज देता है कि आप अपने इंपॉर्टेंट चीजों को पहले कर जाएं। अब यहां पे भी आपको सिर्फ इसी के बेसिस पे रिकमेंडेशन नहीं दिया जा सकता है। बहुत सारे बच्चे यहां पे, मान लीजिए आपका सिलेबस अभी भी 60-70% हुआ है, आपकी चीजें बची हुई है और आपको पता है कि सिलेबस कंप्लीशन के अलावा रिवीजन भी आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। बच्चे यहाँ पे बेवकूफी क्या करते हैं कि भैया मान लीजिए उनके पास EM waves versus thermal properties है, तो बच्चा EM waves को छोड़ छाड़ के थर्मल प्रॉपर्टीज में अपना जान दिए हुए हैं। भैया EM waves is one of the most consistent chapter, point nine, यानी कि भैया एक सवाल तो आप मान के चलिए कि आपके पेपर में आने ही वाला है और वो आपको 4 नंबर फ्री का देने वाला होता है। बच्चा इसको छोड़ के EM waves में आपको number of sub topics maximum मुश्किल से मुश्किल 5 से 6 होने वाले हैं, लेकिन थर्मल प्रॉपर्टीज में आपको नहीं बेसी भी तो कम से कम 15, 20, 25 सब टॉपिक्स हो सकते हैं। तो बच्चा इसके ऊपर अपना जान लगा देता है, लेकिन इस चैप्टर को इग्नोर करता है, एंड में देख लेंगे ना, जबकि आपको EM waves को कम से कम एक बार पढ़ के 2 से 3 बार रिवाइज करना पड़ता है।
फ्री का चार नंबर मिलता है यहाँ पे। तो आपको ये चीज समझना पड़ेगा कि भैया कौन से चैप्टर को हम एंड के लिए एक बारी रिजॉर्ट करके रखें और किस पे हमको शुरुआत में फोकस मारना चाहिए। इसी के बेसिस पे हमने आपको Priority A B C दिया है, जिसके पीडीएफ का लिंक आपको नीचे पिन कमेंट में पड़ा हुआ है। Priority A B and C, right, on the basis of ease of doing it, importance, low input, high output, सबको ध्यान में रखते हुए, एक्सपीरियंस, अनुभव को ध्यान में रखते हुए आपके सामने ये है, ठीक है। और इसी बेसिस पे हमने आपको वो तीन पीडीएफ भी दिया है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का, राइट। बढ़िया है sir. Sir what about experiments and instrument based question? तो जनाब यहां पे आपके पास कम से कम इतने तो पूछे जा ही रहे हैं। Vernier caliper, screw gauge, travelling microscope, बहुत ही शानदार क्वेश्चन पूछा गया था 2024 अप्रैल अटेम्प्ट में ट्रैवलिंग माइक्रोस्कोप से। हमने अपने चैनल पे सब कुछ सॉल्व किया chapter wise. Sonometer, resonance tube, organ pipes, figure of merit, half deflection, इसका सवाल बच्चों को दे दो तो एक बार हाथ पांव ठंडे हो जाते हैं। बहुतों को तो आइडिया ही नहीं है कि ये कौन से चैप्टर में पढ़ा जाता है experiment. Metre bridge, voltameter, ammeter from galvanometer and separately galvanometer पे बेस्ड क्वेश्चंस, राइट। आप अगर यहां पे देखेंगे तो इसका ट्रेंड आपको ड्रास्टिकली इंक्रीजिंग है। 2020 से लेकर 2024 तक में एनटीए का इसके तरफ जो प्रेम है वो बढ़ता ही चला गया है। 2020 में कुल 10 सवाल पूछे गए थे, लेकिन 2024 में 28 सवाल पूछे गए हैं। इन टोटल 5 साल में आपको 81 क्वेश्चंस तो इन सब टॉपिक से, इन एक्सपेरिमेंट से, इंस्ट्रूमेंट से आपको देखने के लिए मिल गया है। यहां पे देखिए क्या मस्त आप यहां पे ट्रेंड देख पा रहे हैं कि भैया हाँ, ऑन एन एवरेज आपको ट्रेंड यहां पे अच्छा इंक्रीमेंट दिखा है। तो ये आपको कहीं ना कहीं इशारा कर रहा है कि भैया उनका रुझान बढ़ चुका है इन प्रकार के क्वेश्चन में, राइट। हमारे चैनल पे एक सेपरेट प्लेलिस्ट है Experiments का, लिंक हम नीचे डाल देंगे, कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, सारा सहारा आपके पास यहीं पे है, ठीक है। कर जाना इसको भी, बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा सर, अच्छा sir, NCERT line based questions, इसका क्या मतलब है? एनसीईआरटी में आपको वो लोग थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछते हैं, लेकिन कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आप लॉजिकली आंसर कर पाते हैं, लेकिन कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको वो ना जाने कहां कहां लाइन लाइन से उठा उठा के दे देते हैं, और वो आप तभी आंसर कर पाएंगे अगर आपने वो लाइन को पढ़ी हो, उसमें आप लॉजिक ज्यादा लगा पाते नहीं हैं, आप सोच पाएंगे नहीं उसके अंदर। तो उसके बेसिस पे यहां पे आपके सामने कुछ एग्जाम्पल्स है, बहुत सारे सवाल पूछे गए, हमने कुछ का इमेज यहां पे आपके सामने लगा के दिया हुआ है। ये सवाल तो देखने के बाद कईयों को समझ ही नहीं आया कि भैया ये है कहां पे मेंशन्ड, ये आपको Units and Dimension वाले चैप्टर में मेंशन्ड लिखा पड़ा है, राइट। 2021 में, 22 में ये आपको Thermodynamics से है, ये आपको Current Electricity से है, राइट। ये आपको EM Waves का है, ये भी आपको EM Waves का है, राइट। ये भी आपको EM Waves का है। ये वाला सवाल आपको आ, बहुत बच्चों को ये सवाल भी डेंजर में डाल दिया था। ये आपको एनसीईआरटी के लाइन से मेंशन्ड है, Moving Charges में मेरे ख्याल से।
तो भैया इसी के बेसिस पे कुछ ऐसे चैप्टर्स है जो आपको एक बारी रीड कर लेना चाहिए। That is your units and dimension, solids and fluids, electrostatics, current electricity, magnetism, जिसमें अर्थ मैग्नेटिज्म सिलेबस से रिमूव हो गया है, उसको करने की जरूरत नहीं है। KTG thermodynamics, ray optics, EM waves, semiconductors and modern physics. जनाब इतना तो कम से कम आप रीड मार ही लेना, मार ही लेना जनाब। ठीक बात है sir. Again I am reiterating, PYQs are a must. Revision अपना बहुत सॉलिड रखिए। नवंबर दिसंबर में आपको एग्रेसिव सॉल्विंग करनी है, अग्रेसिव रिवीजन करना है, तब जाके आपका वो 100 में 100 वाला जो सपना है वो पूरा हो सकता है। एंड फिजिक्स पीवाईक्यूज का मतलब है आपको यहीं से करना है। ठीक है, चलिए ध्यान रखिए, take care, wish you all the very best and bye bye.